सर्दी के मोसम की शुरुआत हो चुकी है आप यह तो जानते ही हैं कि सर्दियों में आपको भरपूर विटामिन मिलते हैं क्योंकि सर्दियों में लगभग आपको सभी तरह की हरी सबजिया और फल आराम से मिल जाते हैं इनहीं में से एक है आवला जिसे विटामिन्स का भंडार कहा जाता है इन दिनों आपको जगह जगह पर आवले बिक्ते दिख जाएंगे ये मोसम आवलों के सेवन करने के लिए सबसे अच्छा होता है आवले को पोशक तत्वों का पावर हाउस कहा जाता है आवला विटामिन जाने माने अयुर्वेद चार ये अनियल राय का कहना है कि इसका सेवन लोग लंबे समय से इम्मुनिटी बढ़ाने के लिए करते आ रहे हैं खास तोर से लोग सर्दियों में इसे नियमित रूप से खाना शुरू कर देते हैं आयुर्वेद की भाषा में आमले को आमलकी कहा जाता है कहा जाता है ये प्राकरती में पाए जाने वाले सबसे शक्तिसाली फलों में से एक है यह त्री दोशों वात, पित और कप को प्राबंदित करने का सबसे अच्छा विकल्प है इससे आप आसानी से शुगर लेवल को नियंतित कर सकते हैं इसमें मुझूद क्रोमिस की अच्छी मात्रा शुगर लेवल से स्पाइक्स को रोकने में कारगर है ये बात आपको पता नहीं होगी कि 100 ग्राम आवला के अंदर लगभक 700 ग्राम विटामिन पाया जाता है अगर आप ताजा आवले का सेवन करते हैं तो डाइबिटीज को मैनेज करने में भी बहुत सहायता मिलती है जो लोग परेशान है फैटील लीवर से रोज खाएं आवला और देखे फाइदा आवला अपने ओशिदिय गुणों के कारण ही 1000 से ज़्यादा वर्षों से जाना जाता है ये संक्रमन सर्दी और खासी को दूर करता है इतना ही नहीं बलकी डाइबिटीजन, कैंसर, दिल के रोग, हाई बलड प्रेशर और किड्नी से जुड़ी बीमारियों से बचाने में भी मददकार है यहां तक कि लोग इसे बालों की जड़ने की समस्या से निजाद पाने के लिए भी उप्योग करते हैं आमला करेगा आपकी पाचन सम्मंदी बीमारी को दूर अक्सर सर्दियों में कुछ लोगों को कब्ज जैसे समस्या होती है ऐसे में आपको फाइबर की अच्छी मात्रा के साथ आमला पाचन सम्मंदी बीमारियों को दूर करने का एक शानदार नुस्खा है डोक्टर दिक्षा भावसार कहती है कि आमला एसे डीटर वजन कम होना पाचन सम्मंदी समस्याई डाइबिटीज आखों की रोशनी में सुधार के साथ साथ लगभग हर बीमारी में बहुत अच्छा काम करता है सब्सक्राइब करें परिया वरन पोस्ट